पटना के राजिन नगर के महाली पकड़ी के नजदी नगर निगम की गाड़ी ने एक बच्चे को कुचल दिया जिसके बाद बच्चे की घटना स्थल पर ही मौत हो गई बताया जा रहा है कि उसके बाद लोगों ने जम कर हंगामा किया वही गुसाए लोगों ने कई गाड़ीों के समीद नगर निगम की गाड़ी में तोड़ फोड़ की है और पूरे इलाके को सड़क पर आकर जाम कर दिया अफरात अफरीके माहौल में काफी हंगामे के बाद पुलिस मौके पर पहुँच कर हालत पर काबू पानी की प्रयास में है वूर खर्वरर कत बाद नियर थे अरताई म्याम ef अच्रुच की अब Au जो भी जो आइ फोड़ीजन भी प्रीम ही पैर अव्म्म पामों अथम धिशी जाम्म्म अशन प्रेंट सब्सक्तर साव उंपाने में है श्री इवेंट, एकम्प्लीट इवेंट प्लानर फट्दे यहां से कुड़ा, और उसको क्या किया कि मतलब चरहा कर इतना असपीड में भागा, साड़ आदमी पे चाहड़ जाता लेकिन हम फ़ये हो गये तेमपू अश्टन लेके गया है नगर निगम आपिस के पास हम लोग गया वहां पर क्या हुआ कि वहां पर बहुत सबन बंद होगें और एक आधमी जांता है पड़्डे यह मांग के मांग हम लोग का यह है कि जिसका जो यह हवा हरा उसके गिरब तारी और पलस में की नहीं तो हम लोग सब दिन के लिए यह रोट जाम रहेगा जाम रहेगा जाम रहेगा अर्व चोटा चोटा बच्चा जाता है अगन बारी पढ़ने की जिए असार सोचाले नहीं है इतना है उस्पीट में जए तो उसके बाद इन लोगों ने जो यहां कंकरबाग वाला एरिया है यहां जोपडबती है बगल के लोगों ने आपके जामवाम किया और उसके बाद परशास को फुलवाया जा चुका है अब जो है नॉर्मलाइज स्थिती कर दी गई है जो रेगुलर मॉर्जा होता है मौत के संदर में वह प्रशासन दोरा दिया जाएगा और जो घायल होंगे उनका ट्रीटमेंट जो है को करवा दिया जाएगा जो भी अगर मानीजे केस होता है त जो भी नेसेसरी एक्शन होगा हम लोग करेंगे जो है जो है गटना सुबह मौर्णिंग में आठ साढ़े आठ के बाद की है और जो बच्चे की एज बताई जा रही है वो तीन साल लगबग बताई जा रही है तर आपके नसे में था चाला कास्थानियों लोगों का कहना है देखें किसी बात की पुष्टी अभी नहीं हुई है जैसी पुष्टी होगी हम तवरित एक्शन करेंगे उस पर अबर ऐसा हुआ है ऐसे ही खबरों के लिए करें से 24 लाइव को सब्सक्राइब साथ ही साथ दिए अगर बैल आइकन को भी दबाएं थैंक यू